हे दोस्तों, welcome to Equest education. आज की वीडियो में हम लोग पढ़ने वाले हैं reservoirs के बारे में। भारत में ओवरऑल 130 reservoirs हैं और बताया जा रहा है उनमें से 49 में आप कह सकते हैं पानी जो है वो ज़्यादा बढ़ चुका है, मतलब कि जितनी उनकी कैपेसिटी थी अब वो कैपेसिटी बढ़ रही है। इसके पीछे जो रीज़न है वो हमें cyclone Yaas और cyclone Tauktae में देखने को मिलता है। आज की वीडियो में हम लोग सब कुछ डिस्कस करेंगे इन दोनों cyclone का क्या असर पड़ा है और वो इंपॉर्टेंट reservoirs जो कि हमारे एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू से इंपॉर्टेंट हैं। तो दोस्तों, जैसे आप सभी को पता है कि इस बार समर में काफ़ी हैवी रेनफॉल देखी गई थी और जो वो रेनफॉल हुई थी वो मेनली दो cyclone की वजह से हुई थी और ये cyclone बहुत ज़्यादा स्ट्रॉन्ग थे। आप लोगों को इनके नाम याद रखने हैं। पहला जो नाम है वो है Tauktae और दूसरा नाम है Yaas. बताया जाता है कि हमारे इंडिया के अंदर जो मेजर reservoirs हैं वो 130 हैं और Central Water Commission की अगर आप लोग रिपोर्ट के हिसाब से मानते हैं तो 27% जो कैपेसिटी है उनकी वो ऑलरेडी भर चुकी है। अगर हम लोग एवरेज की बात करें तो एवरेज 10 साल का अगर निकाला जाए तो हर साल 21% जो स्टोरेज है वो भर जाती है, पर इस साल 27% स्टोरेज भरी थी। इसके पीछे का रीज़न हम लोग अपनी आज की वीडियो में डिस्कस करते हैं। सबसे पहले आप लोग को रिजर्वोयर के स्टेटस के बारे में बता देता हूं। तो अगर जून 17 की रिपोर्ट के हिसाब से माने तो 130 reservoirs हैं और उनका अगर आप लोग ओवरऑल कलेक्टिव स्टॉक माने तो 47.63 बिलियन क्यूबिक मीटर्स है। और या फिर अगर हम लोग बात करें जो स्टोरेज की तो 27% हो जाता है आपका टोटल जो लाइव स्टोरेज कैपेसिटी है उसका, मतलब कि जो टोटल है वो है आपकी 174.23 BCM billion cubic metre. और अब तक जो स्टॉक भर चुका है वो है 27%, मतलब कि 47.63 बिलियन क्यूबिक मीटर्स। और अगर हम लोग पिछले साल के बारे में बात करें तो पिछले साल आपका जो स्टॉक बचा था वो था 55.11 बिलियन क्यूबिक मीटर, जून के जो पिछले साल के बारे में बात करें। ओके दोस्तों, 130 reservoirs में से 49 जो हैं वो अपने वाटर लेवल को आप कह सकते हैं क्रॉस कर चुके हैं। और ये जो reservoirs हैं ये मेनली लोकेटेड हैं झारखंड, त्रिपुरा, आंध्र प्रदेश, तेलंगाना, केरल, कर्नाटक और तमिलनाडु में।
आगे अगर बात करें तो काफ़ी ऐसे reservoirs हैं जो कि आप कह सकते हैं लेस स्टोरेज में भर चुके हैं जून 2020 में, और वो भी काफ़ी बड़ी-बड़ी स्टेट से थे, जैसे कि महाराष्ट्र, उत्तर प्रदेश, मध्य प्रदेश, उड़ीसा और पंजाब के कुछ हिस्से हो गए, हिमाचल प्रदेश, छत्तीसगढ़ और उत्तराखंड। और इस साल जो दो मेन लार्ज डैम हैं उनमें भी आप लोग कह सकते हैं उनकी जो स्टॉक है वो भी ख़त्म हो चुकी है। पहला जो है वो उड़ीसा का है जिसका नाम है हरिहर जोरे, और दूसरा है आपका महाराष्ट्र का जिसका नाम है उज्जैनी। और ये दोनों ने ही आप कह सकते हैं अपने जो डेड स्टॉक, मतलब जो मानते हैं कि अब इनका भर चुके हैं ये लोग, उस तक पहुंच चुके हैं। और लास्ट ईयर के बारे में बात करें तो इनमें सिर्फ और सिर्फ 59% जो कैपेसिटी थी वो बची थी। इस टाइम तो ये पूरे भर चुके हैं, पर पिछली बार कम से कम 59% तो थी, तो ये काफ़ी बड़ी प्रॉब्लम देखी जा रही है। आगे इस रिपोर्ट के हिसाब से अगर हम लोग चलें और इस मैप के हिसाब से, तो आपको काफ़ी कुछ समझ में आएगा। ये जो आप लोग कैंडल्स देख रहे हैं, जो लाइट ऑरेंज कलर की कैंडल है, ये बताती है कि जून 17 2021 के हिसाब से जो reservoirs हैं वो कितने भरे हैं। जो आपकी ग्रीन कलर कैंडल है ये बताती है कि जून 2020 के हिसाब से कैसे भरे गए थे। और जो ब्लैक कलर की कैंडल है वो पिछले 10 साल का एवरेज बता रही है। मेनली अगर फोकस करें हम लोग तो जो reservoirs साउथ में पड़ते हैं या साउथ वेस्ट में पड़ते हैं उन पे काफ़ी असर पड़ा है। जैसे कि अगर हम लोग केरल के बारे में बात करें तो केरल के काफ़ी सारे ऐसे reservoirs हैं जो कि इससे काफ़ी ज़्यादा आप कह सकते हैं जिन्हें नुकसान हुआ है या जिनका स्टॉक भर चुका है। इदुक्की एक है, जैसा आप देख सकते हैं नाम यहाँ पे, जो कि 42% उसका भर चुका है और पिछले साल 32 भरा था और ऑन एन एवरेज तो 22% रहता है सिर्फ। दूसरा अगर हम लोग कर्नाटक के बारे में बात करें तो वहाँ पे भी जो जगह भद्रा है वहाँ पे 34 बढ़ चुका है इस बार का स्टॉक कैपेसिटी मान सकते हैं आप लोग। इसी तरीके से इस मैप में आप लोग देख सकते हैं अलग-अलग जगहों पे अलग-अलग बातें चलती हुई दिखाई दे रही हैं। अगर हम लोग रीजन बाय रीजन के हिसाब से चलते हैं तो 8 reservoirs नॉर्दर्न रीजन में काफ़ी ज़्यादा, मतलब आप कह सकते हैं जिनका स्टॉक बाकी है, उसके बारे में बताता हूँ मैं आपको। हिमाचल प्रदेश, पंजाब और राजस्थान। अगर जून 17 के बारे में बात करें तो इनके पास जो अवेलेबल स्टॉक है वो सिर्फ और सिर्फ 3.82 बिलियन क्यूबिक मीटर है, या फिर आप मान सकते हैं 20% उनकी पूरी, अ, जो स्टोरेज कैपेसिटी है उसका, मतलब 80% ये फिल हो चुके हैं, भर चुके हैं। इसके बारे में बात करें तो यही पिछले साल 2020 में 38% थे और अगर 10 साल का आप लोग एवरेज निकालेंगे तो 32% ये भरते हैं। 20 reservoirs ईस्टर्न रीजन में काफ़ी ज़्यादा आप कह सकते हैं प्रॉब्लम में देखे गए हैं। झारखंड, उड़ीसा, वेस्ट बंगाल और आपका त्रिपुरा और नागालैंड, जिनका अवेलेबल वाटर स्टॉक वो मात्र 4.559 बिलियन क्यूबिक मीटर है, जो कि उनकी कैपेसिटी का 23% है।
और अगर पिछले साल के, पिछले साल के बारे में बात करें तो वो 28% भरे रहते थे और एवरेज निकालें तो 21%। ये सारा डाटा आपको ऐसा याद करने की कोई ज़रूरत नहीं है, पर ऑन एन एवरेज आपको याद होना चाहिए कि अच्छा कहाँ पे किस तरीके की चीज़ें देखी जाती हैं। वेस्टर्न रीजन के बारे में बात करें तो गुजरात और महाराष्ट्र में 42 मेजर reservoirs हैं और ये मेजर हैं। यहाँ पे मतलब मान सकते हैं पूरे इंडिया में काफ़ी सारे आप कह सकते हैं यहाँ पे स्टोरेज रहती है। तो यहाँ पे एट प्रेजेंट 9.95 बिलियन क्यूबिक मीटर बाकी है, जो कि उनका 28% है। और जून 2020 के बारे में बात करें तो 36% कैपेसिटी थी उनकी और पिछले 10 साल में तो 19% उनकी कैपेसिटी रहती है। ऐसे ही 23 reservoirs सेंट्रल इंडिया में है, जो कि इंक्लूड करता है आपका यूपी, उत्तराखंड, एमपी और छत्तीसगढ़। और इनकी करंट स्टोरेज है 12.73 बिलियन क्यूबिक मीटर, जो कि उनकी टोटल लाइव कैपेसिटी का 28% है। पिछले साल 37% था और 10 साल का एवरेज निकालें तो 24%। साउदर्न रीजन के बारे में बात करें तो आंध्र प्रदेश, तेलंगाना, कर्नाटक, केरल, तमिलनाडु, इन सभी को मिला के 37 reservoirs हैं हमारे पास और जिनकी अभी अवेलेबल स्टॉक जो है वो 16.55 बिलियन क्यूबिक मीटर है, जो कि उनकी कैपेसिटी का 30% है। और पिछले साल यही कैपेसिटी 24% थी और एवरेज जो था वो 17% था। दोस्तों एक छोटा सा मैप है और ये छोटा सा ग्राफ है, आपको जो पता चलेगा कि ओवरऑल 130 आप कह सकते हैं reservoirs हैं, जिसमें से वन जो 110 है उनका आप कह सकते हैं नॉर्मल स्टोरेज जो 80% से ज़्यादा हो चुकी है। 20 ऐसे हैं जिनकी 80% से कम है और 8 ऐसे हैं जिनकी 80%, वो 50% तक है और 12 ऐसे हैं जिनकी ओवर कर चुका है, मतलब 50% क्रॉस हो चुके हैं। अगर वेदर और स्टोरेज के बारे में हम लोग देखते हैं तो आप सब जानते हैं इस बार 2021 में अनयूजुअल कूल डे देखे गए थे टेम्परेचर्स के, और यहीं पे बताया जाता है कि इस वजह से जो स्टोरेज है वो भर रही है उनकी। देखिए अगर वो ठंडे रहेंगे तो इवापोरेशन नहीं होगा सरफेस वाटर का, और अगर सरफेस वाटर का इवापोरेशन नहीं होगा तो वहाँ से हटेंगे भी नहीं। तो यही बात है इस साल देखी गई थी, थोड़ी ठंड ज़्यादा थी तो इतने ज़्यादा आप कह सकते हैं इवापोरेशन प्रोसेस नहीं हो पाई थी। और इस बार की समर थोड़ी कूल भी थी और इसी वजह से काफ़ी सारे थंडर स्टॉर्म देखे गए थे जो कि रेनफॉल को ले आए थे मार्च में और मई के बीच में। और सेकंड और थर्ड वीक के बारे में बात करें तो हमें काफ़ी सारे cyclone भी देखे गए थे जो कि केरल, तमिलनाडु, कर्नाटक, आंध्र प्रदेश, तेलंगाना, गोवा, महाराष्ट्र, गुजरात, उड़ीसा, वेस्ट बंगाल, झारखंड, उत्तर प्रदेश, दिल्ली, बिहार और काफ़ी सारे पार्ट नॉर्थ ईस्ट के, मतलब कि पूरा इंडिया इन्होंने पकड़ लिया था अपने कब्जे में। और इसी वजह से वहाँ पे हैवी रेनफॉल देखी गई थी मई 12 से लेकर 19 तक और मई 20 से लेकर 26 तक। काफ़ी सारी मतलब आप कह सकते हैं रेनफॉल देखी गई थी 127% से लेकर 94% तक। तो इसी तरीके से यहाँ पे बताया जाता है कि 80% जो स्टॉक है वो भी भरा हुआ है।
130 reservoirs में से 110 जो है उनका जो स्टॉक लिमिट है वो अभी भर चुकी है 80%। अभी तो आप कह सकते हैं बरसात का मौसम भी नहीं आया है। तो ये सारी प्रॉब्लम देखी गई थी, तो मैंने सोचा आप लोग को पता होना बहुत ज़्यादा ज़रूरी है, इसलिए ये वीडियो मैं आप लोगों के लिए लाया हूँ। SUBSCRIBE कर दीजिए हमारे चैनल को और आगे भी ऐसी वीडियोज़ आपको मिलती रहेंगी। मिलते हैं अपनी अगली वीडियो में, तब तक के लिए हैव अ नाइस डे।